एक जज को समाज में सबसे जादा सम्मान मिलता है वजह उनकी सत्य निष्ठा और न्याय करने को लेकर उनकी आस्था लेकिन दो ऐसी खबरे सामने आई हैं जिन्होंने जजों की कौम को शर्मसार कर दिया है चलिए एक एक कर नजर डालते हैं दोनों खबरों पर पहली खबर आरोपी की कार लेकर टूर पर चले गए जजज साहब प्रिशान जोशी धेरदून में जिला जजज हैं उन्हें उत्राखन हाई कोट में सस्पेंड कर दिया है प्रिशान जोशी पर आरोप है कि अपनी सरकारी कार होने के बावजूद वह एक मामले के आरोपी की ओडी कार लेकर मसूरी कैम्प करने चले गए प्रिशान जोशी को सस्पेंड करने का आदेश हाई कोट के रजिस्ट्रार जनरल हीरा सिंग बोनाल की तरफ से जारी किया गया है जिस आरोपी की ओडी का इस्तमाल करने का आरोप जोशी पर लगा है उसका नाम केवल कृशन सोनी है सोनी है कि वहाई कोट की परमिशन के बगैज स्टेशन नहीं छोड़ेंगे दूसरी खबर नेपाल में महिला के साथ कम्रे में पकड़े गए तीन जज बरखास्त बिहार सरकान ने 21 दिसंबर को निचली अदालत की तीन जजों को नौकरी से बरखास्त कर दिया है तीनों जज जन लजिस्ट्रेट कोमल राम और अररिया के ततकालीन अतिरिक्थ जिला इवं सत्र न्यायधीश जितेंदर नाथ सिंग शामिल है राजसरकान ने इसे लेकर एक नोटिफिकेशन भी जारी किया है इसमें साफ किया है कि बरखास्त होने के बाद तीनों जज किसी भी प्रकार की सुविधा के हगदार नहीं होंगे मामला 29 जनवरी 2013 को सामने आया था तब पटना हाई कोट ने इस पूरे मामले का सुहतस अंग्यान दिया था कोट नी जांच में तीनों जजों को दोशी पाया जांच के बाद परवरी 12 2014 को हाई कोट ने बिहार सरकार से तीनों जजों को बरखास करने की अनुशन साकी थी आपके लिए खबर लिखे हमारे साथ ही अमित में मेरा नाम है दिव्यांशी देखते रहिए दी लल्लन टॉप शुक्रिया दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्स्पीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है एप की ललन टॉप एप जो लॉंच होते ही कुछ ही घंटों में बन गया था नमबर वन प्ले स्टोर से एंड्रोइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगह पर मिलेंगे पलिटिकल किस से ललन टॉप शो चुनावी कवरेज परताल और आसान भाशा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेजबुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाईए और दीललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए